हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज की रीडिंग जो है हम करने वाले हैं आपके पर्सन क्या आपको मिस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक रहने वाला है कि KYA WO ABHI ISS WAQT मिस कर रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो देखेंगे कि क्या कुछ मिस कर रहे हैं, तो क्या मिस कर रहे हैं, क्या कुछ याद आ रहा है उनको, ठीक। तो यही हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक रहने वाला है, ठीक है। सो आई होप आप लोग मेरे साथ बने रहोगे। और ब्रेसलेट का रिव्यू मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, दोनों ब्रेसलेट का रिव्यू आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, ठीक है। तो ये जो ब्रेसलेट है आप लोग भी बुक करवा सकते हो अगर आप लोगों को चाहिए तो, ठीक। और इसके साथ ही बत, बता दूँ कि जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, और personal reading लेने के लिए भी आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। और ब्रेसलेट की भी बुकिंग सिर्फ जो है ना आ, सिर्फ इंडिया में ही है, ठीक है, इंडिया के लिए ही है, आउट ऑफ कंट्री नहीं जा रहा है, इंडिया के बाहर नहीं जा पाएगा। तो जितने भी लोग इंडिया में हैं, ठीक है, तो वो ले सकते हैं। और जो लोग आउट ऑफ कंट्री हैं तो उनके अगर कोई रिलेटिव है यहाँ पे इंडिया में, तो और वहाँ से जाने वाले हैं वहाँ उन वो जहाँ पे आप लोग रहते हैं, तो आप लोग उस तरीके से जो है ना माइंड लगा करके <laughs> मंगा सकते हो, ठीक है। तो ये है रास्ता, और फ़िलहाल मैं इंडिया के लिए ही दे रही हूँ, ठीक है, चार्ज करके, ओके। चलो करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। प्लीज़ गाइड कीजिएगा एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, प्लीज़ मुझे गाइड कीजिएगा। जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, क्या उनके पर्सन अभी इस वक्त उनको मिस कर रहे हैं? मुझे नींद आती नहीं, क्या है ये सॉन्ग? मुझे चैनल हो रहा है कब से <laughs> कि मुझे नींद आती नहीं है रातों में, ऐसा कुछ सॉन्ग है क्या? मुझे चैनल हो रहा है। तुम मुझ में बाकी रहना, बस इतना है तुमसे कहना, कुछ सॉन्ग है, चैनल हो रहा है मुझे। आप लोग देखना, सॉन्ग सुनते होगे ना, आपको आइडिया होगा। मैं आज बहुत सारे कार्ड्स निकाल रही हूँ क्योंकि आज मैं इसी डेक का यूज़ करने वाली हूँ। बॉटम ऑफ द डेक है nine of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn आपके पर्सन का साइन। सो आपके पर्सन अभी आपको मिस कर रहे हैं या नहीं? तो अभी की एनर्जी में देखूँ तो आपके पर्सन का आ, आपके पर्सन तो आपके मैसेज का इंतज़ार कर रहे हैं, आपके कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं। ये पर्सन आपके कॉल का, आपके मैसेज का इंतज़ार करते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसे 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 इनका कॉल आ, मतलब कि चाहते हैं कि आप शुरुआत करें, एक नई शुरुआत जो है ना आप करें। इनके पास मैसेज, आपके मैसेज का इनको इंतज़ार है, आपके पर्सन को आपके मैसेज का इंतज़ार है। हो सकता है कि ब्लॉक भी कर रखा होगा, लेकिन फिर भी आपके कॉल का, आपके मैसेज का इस पर्सन को इंतज़ार है, ठीक है। यहाँ पे कार्ड्स शो कर रहे हैं कि हाँ यही बात है। आपके पुराने पुराने मैसेजेस, पुराने चैट्स ये पर्सन पढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। आप दोनों के ऑनलाइन चैट्स काफ़ी ज़्यादा हैं, तो ये पर्सन उसको पढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं मुझे, और अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं कि कहीं से तो मैसेज आ जाए, कहीं से तो कॉल आ जाए, पहले उसकी तरफ से ही शुरुआत होनी चाहिए। मैं तो गिरने वाला हूँ, मुझसे नहीं हूँ, मैं नहीं गिरूँगा, ऐसी एनर्जी है आपके पर्सन की, ठीक है। बहुत सारे कार्ड्स निकाले हैं, चलो देखते हैं एक एक करके क्या क्या कार्ड्स आए हैं। फोर ऑफ कप्स, ला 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 ला, wow, the lovers, okay, eight of swords, the emperor, knight of wands, nine of cups, three of pentacles, ten of wands, king of cups, the hermit, and two cards, two of wands, and है मेरे पास यहाँ पे पेज ऑफ सॉर्ड्स। साइन बता दूँ आपको, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn तो मैंने आपको बताया ही, और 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 मेरे पास टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न मैंने आपको बता दिया, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sag, सारे साइन अवेलेबल है हमारे पास, सारे साइन हैं, ठीक है। तो यहाँ कार्ड्स क्या बताते हैं, कार्ड्स क्लियरली बता रहे हैं कि आपके जो पर्सन हैं, आ, दिखता है कि अभी आपको मिस कर रहे हैं या नहीं। हमारा टॉपिक ये है। तो आपके सामने कार्ड्स हैं, आपके पर्सन आपको अभी मिस कर रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा मिस करते हुए दिख रहे हैं आपको। कई बार ये पर्सन, मैंने जैसा कि पहले भी कहा कि आपके ऑनलाइन चैट्स वगैरह जो है ना, ये पर्सन पढ़ते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन का ऐसा है कि ये पर्सन जो है ना काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा आपके ऊपर नज़रें बनाए हुए हैं। ऑनलाइन ही है बट आपके ऊपर नज़रें बनाए हुए हैं। आप दोनों का रिलेशनशिप कुछ इस तरीके का है कि आपके पर्सन आपको लगातार हमेशा आप पे नज़रें बनाए हुए रहते हैं। आप कब कहाँ किससे बातें कर रहे हो, किसके साथ हो, किसके साथ रिलेशनशिप में रहना है आपको या किसके साथ अभी रिलेशनशिप में हो, हर एक खबर है ना, हर एक खबर इस पर्सन को है और ये पर्सन जो है ना वही सारी थिंकिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा आपके ऊपर मुझे लगता है ना कि काफ़ी टाइम से इन्होंने नज़रें बनाए हुए हैं और ये पर्सन ने आपसे ये सारी चीज़ें छुपा के रखी हैं। आपके पर्सन ये भी है कि इनकी फैमिली का कोई इशू हो सकता है जिसकी वजह से ये पर्सन जो है ना आपसे खुल के बातें नहीं कर पाते हैं या आपको कमिटमेंट नहीं दे पाते हैं। यहाँ की एनर्जी दिखा रही है कि काफ़ी ज़्यादा बर्डन है, काफ़ी परेशानी है, काफ़ी ज़्यादा बर्डन, काफ़ी परेशानी, और इसी की वजह से आप दोनों का रिलेशनशिप मुझे लगता है ना कि अधूरा है, पूरा नहीं हो पा रहा है। ट्रस्ट इश्यूज़ है ना आप दोनों के बीच में, ट्रस्ट इश्यूज़ हैं आप दोनों के बीच में, आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ चल रहे हैं, मैं देख पा रही हूँ। आपके जो पर्सन हैं यहाँ पे, एक तो इनका ईगो है, गुस्सा बहुत ज़्यादा है और एज गैप आप दोनों के बीच में हो सकता है, लॉन्ग डिस्टेंस हो सकता है, कास्ट इश्यूज हो सकते हैं या रिलीजन प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे ये दिख रहा है एज में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस मुझे नज़र आ रहा है आप दोनों के बीच। काफ़ी रोमांटिक भी हैं आपके पर्सन, आपके साथ इमोशनली कनेक्ट है ये पर्सन। ये पर्सन किसी ना किसी से आपके बारे में अभी फ़िलहाल बातें करते हुए नज़र आ रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं, इसलिए ये किसी और से आपके बारे में बातें करते हुए नज़र आ रहे हैं। मुझे बहुत ज़्यादा डीपली बातें करते हुए नज़र आते हैं आपके पर्सन, ठीक है। आपके जो पर्सन हैं आपको अभी बहुत, मैं देख पा रही हूँ कि बहुत ज़्यादा मिस करते हुए दिख रहे हैं। कोई ऐसा पर्सन भी दिख रहा है जो इनकी गलती का इनको एहसास दिलाते हुए भी जो है ना दिख रहा है, ठीक है। कोई ऐसा पर्सन जो कि इनको इनकी गलती का बहुत अच्छे से एहसास दिला रहा है और बहुत अच्छे से इनको ये बता रहा है कि हाँ तुम कहाँ गलत थे, तुम्हारा रिलेशनशिप कहाँ कैसे गलत हुआ, क्योंकि आप यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हो अभी भी अपने पर्सन का, तो आपके पर्सन को वही जो है ना, आपके जो पर्सन को जो भी इनका फ्रेंड है या फिर कोई भी ऐसा पर्सन है जो इनके दिल के काफ़ी करीब है और उनको गाइड कर रहा है, ठीक है, कोई भी हो सकता है, ठीक है, इनके कोई फ्रेंड हो सकते हैं या फिर किसी ऐसे पर्सन से जो एज में है, ठीक है, इनसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है उनके पास, ऐसे पर्सन से जो है ना, सॉरी, ऐसे पर्सन से जो है ना ये गाइडेंस लेते हुए नज़र आ रहे मेरे को, ठीक है। और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पर्सन को बहुत अच्छे तरीके से बताया जा रहा है कि आपके साथ आपका जो पर्सन है पूरी तरीके से लॉयल रहा, आपको पूरे दिल से उसने चाहा, पूरे दिल से आपको उसने सपोर्ट किया, फिर भी आपने उसके साथ ऐसा किया व्यवहार, ठीक है, आपने उसके जो है उसकी वैल्यू नहीं की, उसको रिजेक्ट किया, उसको क्यों रिजेक्ट किया, अब क्यों पछता रहे हो? आपके पर्सन को ये कहा जा रहा है, एहसास दिलाया जा रहा है, और यही पर्सन जो है ना यहाँ पे रिग्रेट फील कर रहे हैं, बहुत तकलीफ हो रही है इनको। ऐसा भी बताया जा रहा है यहाँ पे कार्ड्स के अनुसार कि आपके पर्सन अपने ईगो, अपने एटीट्यूड को छोड़ करके जो है ना ये झुकना नहीं चाह रहे हैं। ये पर्सन को ये एहसास तो दिलाया जा रहा है और इसके साथ ही दिखलाया जा रहा है कि आपके ऊपर, मतलब कि ये पर्सन के ऊपर कितना ज़्यादा बर्डन है। ये पर्सन दिखा रहे हैं कि मेरे ऊपर तो बहुत सारी परेशानियां हैं, मैं क्या करूं, इधर को संभालूं उधर को संभालूं, क्या करूं मैं, है ना। तो आपके जो पर्सन हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिग्रेट फील करते हुए भी नज़र आ रहे हैं और आपके ऊपर प्यार दिखाते हुए भी नज़र आ रहे हैं, बहुत प्यार, बहुत ज़्यादा सपोर्ट। आपके पर्सन इसीलिए आपके ऊपर नज़रें बनाए हुए हैं, आपके पर्सन इसीलिए अभी भी आपको ऑनलाइन जो है ऑनलाइन कहीं ना कहीं आपको सर्च कर रहे हैं, ये पर्सन सर्च करते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे ऐसा है कि आपके पर्सन आपके पर्सन का कुछ अलग सा एनर्जी नज़र आ रहा है, जैसे कि ये गुस्से में कुछ भी बोल देते हैं और बाद में इनको अफसोस होता है। गुस्से में इन्होंने आपको बहुत कुछ बोल दिया है और इसकी वजह से आपका दिल काफ़ी टूटा है। आप, आप इस तरीके से टूटे हो कि आप अपने आप को ही ब्लेम करते हो कि अरे मेरी वजह से ही सारी चीज़ें जो है ना ऐसी हो चुकी हैं और मैं ही जिम्मेदार हूँ, मेरी वजह से ही जो है ना यहाँ पे हम लोगों का सेपरेशन आया है।
सो, आपके पर्सन तो मुझे आपको मिस करते हुए भी नज़र आ रहे हैं और आपको जो है ना ये सही मानते हुए भी नज़र आ रहे हैं। इनको जो भी पर्सन है जिनसे ये पर्सन सजेशन ले रहे हैं या जिनसे आपके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, कोई ऐसा पर्सन भी है जो कि काफ़ी ज़्यादा जलता है आप दोनों के रिलेशनशिप से, काफ़ी ज़्यादा उसको प्रॉब्लम होती है आप दोनों के रिलेशनशिप में। इतना प्यार, इतना आ, कहते हैं ना कि अंडरस्टैंडिंग जो होती है ना, वो अंडरस्टैंडिंग जो है किसी तीसरे को देख करके वो नहीं सहता, नहीं अच्छा लगता किसी तीसरे को। तो कोई तीसरा जो पर्सन है ये आपके पर्सन को मैनिपुलेट किया, आपके पर्सन को यहाँ पे बोला कि हाँ तेरी बंदी या बंदा जो भी है ये तो यहाँ पे बिजी रहता है दिन भर ऑनलाइन, इसके साथ घूमता है उसके साथ घूमता है, तू तो यहाँ पे झक मार रहा है, झक मार रही है। तो वही है कि आपके पर्सन का दिख रहा है कि आपके पर्सन यहाँ पे सारी चीज़ों को क्लियर करना चाहते हैं। ये पर्सन आपके साथ जस्टिस करने के मूड में है। ये पर्सन दिख रहा है कि ये पर्सन सोचते हुए नजर आ रहा है कि हाँ मुझे जस्टिस करना है अपने पर्सन के साथ, जस्टिस करना ही होगा क्योंकि कंपलसरी है ये। अगर नहीं करेंगे तो ये खुद को माफ़ नहीं करेंगे। तो आपके जो पर्सन हैं काफ़ी मैं देख पा रही हूँ कि काफ़ी स्ट्रांग फील करते हैं आपके लिए और आ, ये पर्सन आपको मिस कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं ये, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन मिस कर रहे हैं। चलो आगे के कुछ कार्ड्स हम ऑरेकल डेक से ही निकाल लेते हैं, देखते हैं कि क्या कुछ है और, ठीक है। प्लीज़ गाइड कीजिएगा। ला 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 उसके बाद हम लव मैसेजेस भी कुछ निकालेंगे, देखेंगे कि आपके पर्सन के लव मैसेजेस क्या हैं। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। सक्सेस का कार्ड है। रिलेशनशिप में तो सक्सेस चाहिए आपके पर्सन को, सक्सेस ज़रूरी है क्योंकि अगर रिलेशनशिप है तो सक्सेस होना माँगता है, ठीक है। ठीक, यहाँ कार्ड्स ये बता रहे हैं, crown chakra, okay, number seven, okay, अगेन वही है एनर्जी कि आपके जो पर्सन हैं काफ़ी इमोशनली टूट रहे हैं, क्योंकि इनको जो है ना रिग्रेट जो फील हो रहा है, इनको जो बर्डन फील हो रहा है ना, काफ़ी ज़्यादा परेशानी वाला है, ठीक है, आपके पर्सन के ऊपर। आपके पर्सन को अब समझ नहीं आता कि ये क्या करें। एक तो इनको लगता है कि मेरे ऊपर कोई और है जो कि मुझे कंट्रोल करता है, मुझे कंट्रोल कर रहा है और मुझे इस रिलेशनशिप में वो नहीं देखना चाहता। आपके पर्सन को पता है ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा, अभी मैं देख पा रही हूँ कि या तो ये ड्रिंक कर रहे हैं, ड्रिंक कर रहे हैं मतलब अल्कोहल वगैरह है ना, नशीली चीज़ों का सेवन कर रहे हैं, जो कि कई बार ये पर्सन सोच चुके हैं। ये पर्सन जो है ऐसा सोचते हैं कि हाँ मैं नहीं करूँगा आगे, मैं क्लियर करके बात करूँगा अपने पर्सन से, ऐसे नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी ये पर्सन जो है ना नहीं कर पाते हैं, नहीं अपने आप को अलग कर पाते हैं। ये पर्सन जो है ना एकदम से आदी हो चुके हैं उसके अल्कोहल के, स्मोकिंग के। बिना स्मोकिंग किए इनका नहीं चल पाता, इनका नहीं बन पाता, ठीक है। मुझे इनकी एनर्जी के अनुसार से ये दिखता है आपके पर्सन का। चलो कुछ मैसेज देख लेते हैं, क्या कहना चाहते हैं वो आपको, देखते हैं कि क्या मैसेज है। सो, बहुत सारे आई थिंक मैसेज आ गए ना मेरे पास, बहुत सारे तो नहीं हैं, मैं निकाल सकती हूँ अभी भी। देखते हैं कि क्या मैसेज देना चाहते हैं वो। चलो अब कार्ड्स नहीं निकल रहे हैं, सो इतने मैसेज ही देखते हैं। इतना कुछ ही कहना है आपके पर्सन को आपसे, कहना है जो <laughs> है ना, कहना कहना मुझे तुझसे है कहना, रहना रहना तेरे दिल में है रहना। सुना है सॉन्ग? तो चलो। You stare at me like I am the best looking person in the world. <laughs> Okay, so you make me laugh constantly. Okay, uh, I feel at ease uh, when I am with you. Hmm. You appre- appreciate me. ठीक है, मुझे कुछ ल-, और लगा। <laughs> If I die tomorrow, I would know I found my soulmate in this life.
You forgive me when I do wrong. You can say silly and cute things to make me laugh. Nothing makes me happier than holding your hands. Oh my God. No matter how others see me, you make me feel special. Okay, so अगला है you support me in my interest and hobby. ठीक है, तो ये है आपके पर्सन के कुछ मैसेजेस आपके लिए। तो मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.